स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। DRDO Technician-A के एग्जामिनेशन स्टार्ट हो चुके हैं 6 जनवरी 2023 को। 6 जनवरी 2023 को एग्जामिनेशन हुए थे और कई शिफ्ट में जो एग्जामिनेशन हुए वहाँ से कुछ क्वेश्चंस मेमोरी बेस हमारे पास तक जो आए, कुछ कैंडिडेट्स ने मेल भी किए। तो ये क्वेश्चन शेयर करने का पर्पस सिर्फ यही है, क्वेश्चंस का लेवल क्या है वो आपको पता चल जाए एंड किन किन टॉपिक से क्वेश्चंस आ रहे हैं वो भी आपको यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। तो चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके इस तरीके से बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा। हर दिन का यहाँ पे एनालिसिस भी आपको मिलता रहेगा, इसके साथ साथ जॉब और अप्रेंटिसशिप की अपडेट यहाँ पे आपको हमेशा मिलती ही रहती है। तो आइए बिना किसी देरी के देखते हैं क्वेश्चंस। क्वेश्चंस में अगर देखें तो एक क्वेश्चन पूछा गया आपका, बारदोली सत्याग्रह कब हुआ था? तो बारदोली सत्याग्रह आपका 1928 में वल्लभ भाई पटेल जी के नेतृत्व में हुआ था, सरदार वल्लभ भाई पटेल। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा गया, भारत में उपभोक्ता आंदोलन कब हुआ था? तो 1960 में भारत में उपभोक्ता आंदोलन हुआ था। फीफा अंडर 20 महिला विश्व कप कौन जीता? तो स्पेन ने जीता, एक करंट चैंपियन है आपका स्पेन, यहाँ पे 2022 में जीता इन्होंने, ठीक है। फीफा अंडर 20 वर्ल्ड कप जो कि कहाँ पे हुआ था? होस्ट कंट्री आपकी थी कोस्टा रिका, ठीक है, ध्यान दीजिएगा इसको। इसके अलावा चींटी के डंक में कौन सा एसिड होता है? तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये भी पूछा गया तो पूछा जा सकता है। तो चींटी के डंक में आपका फार्मिक एसिड पाया जाता है या फार्मिक अम्ल पाया जाता है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। क्रिकेट में कितने खिलाड़ी होते हैं? बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन देखिए, 11 मैदान में उतरते हैं, बाकी 16 का चयन होता है आपका यहाँ पे। तो जैसा आपको हमने सिलेबस एनालाइज करते टाइम बताया था कि अगर आपके 100% क्वेश्चंस को हम लोग बांटें तो 40%, 40% और 20% तीन पार्ट में अगर करें तो ये होता है इजी, ये मॉडरेट और ये हार्ड। जिसमें से अगर सबसे अच्छा आप स्कोर करते हैं तो मॉडरेट में करते हैं, क्योंकि यहाँ आप मेहनत किए रहते हैं। कई बार इजी क्वेश्चंस आप लोग ना गलत करके आ जाते हैं। तो सिलेक्शन लेना है तो आपको इजी क्वेश्चन ज़रूर, बेसिक जितने क्वेश्चन अभी आगे हम दिखाएंगे कितने बेसिक क्वेश्चन पूछे गए इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से और सभी से, इजी वाले पे ध्यान रखिए। मॉडरेट तो आप अच्छे से पढ़िए ही, हार्ड में अगर आप थोड़ा सा भी कर लेते हैं तो आप आसानी से सिलेक्शन यहाँ पे पा सकते हैं। जैसे देखिए हॉकी में कितने खिलाड़ी होते हैं, ये सब क्या है, इजी क्वेश्चन हैं। कई बार आप स्किप कर देते हैं और कन्फ्यूजन में वहाँ भूल भी जाते हैं। 11 खिलाड़ी होते हैं। पुष्प का अध्ययन क्या कहते हैं? तो पुष्पों का अध्ययन किसके अंतर्गत आता है? उसे हम कहते हैं फ्लोरिकल्चर। अब देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन आया, लेजर का फुल फॉर्म आया, जीएसएलवी का फुल फॉर्म आया। लेजर का क्या होता है? Light amplification by stimulated emission of radiation. And GSLV जो लॉन्च व्हीकल्स होती हैं क्या है? जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं क्योंकि आप डीआरडीओ में जा रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। एक क्वेश्चन देखिए कितना बेसिक पूछा गया, एक बैटरी की क्षमता क्या होती है? अगर आप इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से हैं, वायरमैन से हैं, तो आप कितनी आसानी से बता सकते हैं एम्पियर घंटा क्या होती है। एम्पियर घंटा हम लोग बोलते हैं ना, इतने ए एच की है, कितने एच की बैटरी है, तो ये हो गया।
एक और क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछा गया, जो हमारे घरों में बिजली होती है उसका जो यूनिट होता है वो किस में नापते हैं, तो वो होती है आपकी क्या होती है, किलोवाट जैसे होता है, किलोवाट आवर होती है उसकी पावर, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। यूनिट से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, वो चाहे टेक्निकल मैकेनिकल रिलेटेड ट्रेड हो, लाइक फिटर हो या इलेक्ट्रिकल वाला ट्रेड हो, उसमें भी दोनों में यूनिट से रिलेटेड क्वेश्चंस पुटअप हो रहे हैं। बैटरी की वोल्टेज रेटिंग किस पे आधारित होती है, तो श्रेणी में संयोजित जो सेलों की संख्या है उस पे आपकी वोल्टेज रेटिंग जो है आधारित होती है। एक क्वेश्चन देखिए कितना बेसिक सा पूछा गया, ट्रांसफार्मर का प्रिंसिपल। ट्रांसफार्मर से चार से पाँच क्वेश्चंस पुटअप हो रहे हैं, किस पे काम करता है, अन्योन्य प्रेरण या म्यूचुअल इंडक्शन पे। एक क्वेश्चन ये पुटअप होता है कि जो ट्रांसफार्मर ऑयल होता है उसमें क्या नहीं होना चाहिए, तो नमी नहीं होनी चाहिए उसमें, ठीक है। एक और क्वेश्चन पूछा गया जो ट्रांसफार्मर का ब्रीदर होता है उसमें जो सिलिका जेल होता है उसका काम क्या होता है, या ब्रीदर में क्या भरा होता है, तो सिलिका जेल भरा होता है। सिलिका जेल का काम क्या होता है, मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करना, ठीक है। एक और क्वेश्चन पूछा गया कि जो ट्रांसफार्मर में बाहर हमें दिखता है वो क्या पोर्शन दिखता है, तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन पुटअप हो रहे हैं ट्रांसफार्मर से। ई एल सी बी का फुल फॉर्म पूछा गया, अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर। अब ई एल सी बी भी आपसे पूछा जा सकता है, एम सी बी का फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इस तरह से आप क्या करेंगे, इन सब का फुल फॉर्म आप लोग याद कर लीजिए अच्छे से। इसके बाद आगे बढ़ें और क्वेश्चन पूछा गया कि राज्यसभा के सदस्य की उम्र तो तीस वर्ष होती है। श्रीलंका के पंद्रहवें प्रधानमंत्री, तो ये करंट में जितने चीज़ें चल रही हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस काफ़ी पूछे जा रहे हैं। तो लास्ट थ्री मंथ का आप लोग जो भी करंट है उसको रिवाइज कर लीजिए अगर आपका आने वाले टाइम में पेपर है तो। दिनेश गुणवर्धने यहाँ पे पंद्रहवें प्रधानमंत्री बने हैं श्रीलंका के। फ्रिक्वेंसी मेजरमेंट तो सी आर ओ आपका है, कैथोड ऑसिलोस्कोप आप सभी लोग जानते हैं। एक क्वेश्चन पूछा गया, भारतीय तटरक्षक के केंद्रीकृत भुगतान प्रणाली जो सेंट्रलाइज पेमेंट सिस्टम है उसका नाम, तो ये लॉन्च किया गया था, इसका नाम क्या है, पद्मा, ठीक है। आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी, तो आर्य समाज की स्थापना हुई थी दस अप्रैल अठारह सौ पचहत्तर को गिरगांव मुंबई में। एक और क्वेश्चन पूछा गया, जो पहला पृथ्वी अंतर्राष्ट्रीय समिट या सम्मेलन है वो कहाँ हुआ था, तो ये हुआ था आपका रियो डी जेनेरो में। तीन तारीख को स्टार्ट हुआ था, तीन जून को, और चौदह जून को एंड हुआ था उन्नीस सौ बानवे में। सिलिका जेल ब्रीदर वाला जो क्वेश्चन हमने आपको बताया यहाँ पे पूछा गया, मॉइस्चर या नमी या आर्द्रता, हिंदी कुछ भी हो सकती है, आप लोग हिंदी इंग्लिश पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। एक घरेलू वायरिंग में कुछ फ्यूज से रिलेटेड क्वेश्चन था, बट ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं कर पाया स्टूडेंट ने। एक और क्वेश्चन था, मेगर का यूज क्या है, तो जो इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं ना उनसे रिलेटेड क्वेश्चन भी पूछे जा रहे हैं, एंड जो फिटर के इंस्ट्रूमेंट होते हैं उनसे रिलेटेड भी क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो उनका आप लोग ध्यान रखेंगे। हाई क्वालिटी इंसुलेशन रेजिस्टेंस मापने के लिए हम मेगर का प्रयोग करते हैं। कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी, अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी को मुंबई में। राष्ट्रपति को हटाने के लिए महाभियोग जो लाया जाता है आर्टिकल किसके अंतर्गत आता है संविधान में, तो ये आपका आता है आर्टिकल इकसठ के अंतर्गत। तो ऐसे क्वेश्चंस भी पुटअप हुए हैं।
बुक्स के लेखक, हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक महात्मा गांधी जी। विशिष्ट ऊष्मा का एसआई मात्रक जूल प्रति किलोग्राम केल्विन, आप सभी को पता है। एम्पियर तथा न्यूटन में कौन सा मूल मात्रक? देखिए एक मूल मात्रक होते हैं, एक आपके क्या होते हैं व्युत्पन्न होते हैं, जो व्युत्पन्न राशियां होती हैं। न्यूटन क्या है आपका व्युत्पन्न राशि में आएगा। यहाँ पे एम्पियर जो है विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर, ये आपका क्या है फंडामेंटल यूनिट है, मूल मात्रक है, ठीक है। ये क्वेश्चंस हो गए। और कुछ कुछ क्वेश्चंस पूछे गए आपसे किस किस टॉपिक से हम आपको बता दें। देखिए अगर आप यहाँ पे मैथमेटिक्स का क्वेश्चन कर लें तो प्रॉफिट एंड लॉस के क्वेश्चन आप अच्छे से कर लीजिएगा। एंड जो एज रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं, हाइट और आपकी दूरी, चाल एंड दूरी एंड समय से क्वेश्चंस होते हैं, उनको आप लोग अच्छे से कर लीजिएगा। इन सबसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। रीजनिंग में अगर आप देखें तो ब्लड रिलेशन हो गया, ब्लड रिलेशन आप अच्छे से पढ़िएगा। इसके बाद आपका सीटिंग अरेंजमेंट आता है, सीटिंग अरेंजमेंट को आप अच्छे से पढ़ेंगे। एनालॉजी को आपको अच्छे से जो है वेन डायग्राम से भी क्वेश्चंस आ रहे हैं। इसके अलावा अगर मैथमेटिक्स में जो परसेंटेज है आपका, परसेंटेज से काफ़ी क्वेश्चंस आ रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा आपका जो साधारण ब्याज है, ठीक है, साधारण ब्याज से भी क्वेश्चंस पुटअप हो रहे हैं। तो इन सबको आप अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा। और बार-बार हम आपसे कह रहे हैं कि बहुत ज़्यादा हार्ड क्वेश्चंस नहीं पूछे जा रहे हैं। बहुत सारे कैंडिडेट्स ने कमेंट किया है, बहुत सारे कैंडिडेट्स ने क्वेश्चन भेजे हैं। अगर उन सबका लेवल देखेंगे जो उन्होंने टॉपिक भी दिया है, जैसे अगर आप इलेक्ट्रिकल से हैं तो आप व्हीट स्टोन ब्रिज को पढ़ लीजिए अच्छे से, ठीक है। डीसी मोटर, डीसी जनरेटर को पढ़ लीजिए, ट्रांसफार्मर पढ़ लीजिए अच्छे से, सारे टूल्स एंड सेफ्टी के क्वेश्चंस पढ़ लीजिए। तो बेसिक जो ITI का आपका बेसिक लेवल है उससे क्वेश्चंस काफ़ी आ रहे हैं। एंड फिर से हम आपको कह रहे हैं अगर आप 40% जो इजी क्वेश्चंस हैं इसको अच्छे से कर लें और 40% मॉडरेट को भी कर लें तो आप आसानी से क्वेश्चंस मतलब करके अच्छा स्कोर कर सकते हैं। और जैसा ITI के कैंडिडेट से बात हुई है, जो टेक्निकल लेवल का क्वेश्चन है, टेक्निकल लेवल के क्वेश्चंस बहुत टफ नहीं आ रहे हैं, बेसिक और मॉडरेट के ही ज़्यादा क्वेश्चन है, हार्ड लेवल के आपको बहुत कम क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। बाकी करंट में करंट अफेयर्स हो गया, जीके जीएस सब आपको अच्छे से पढ़ना होगा। बाकी आप सभी को हमारी तरफ से बेस्ट ऑफ द लक. अच्छे से एग्जामिनेशन दीजिएगा, अच्छे से तैयारी कर लीजिए। लास्ट टाइम की तैयारी भी काफ़ी मायने रखती है, आपके स्कोर को बूस्ट करने में बहुत हेल्प करती है, क्योंकि एग्जामिनेशन देने से जस्ट पहले आप जितनी ज़्यादा मेहनत कर सकते हैं वही एग्जामिनेशन का आपका आउटपुट होगा। थैंक यू वेरी मच सभी को, एंड ख्याल रखिएगा अपना, पढ़ाई अच्छे से करके एग्जामिनेशन दीजिएगा। बाकी के एनालिसिस के वीडियो में ज़रूर मिलते हैं आपके साथ।